रुक करेंगे अगली खबर की ओर, जब पंजाब के स्वास्थ्य मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू ने केंद्र सरकार पर बीजेपी शासित राज्यों की तुलना में राज्यों को कम संख्या में कोविड 19 के टीकों की खुराक की आपूर्ति करने का आरोप लगाया है। मंत्री ने दावा किया है कि टीकों की अपर्याप्त आपूर्ति से राज्य में टीकाकरण अभियान की गति धीमी हो गई है। उन्होंने कहा कि पंजाब में प्रतिदिन तीन लाख लोगों को टीका लगाने की क्षमता है। बलबीर सिंह ने आगे बताया कि बयान जारी किया है, कहा कि टीकाकरण के आंकड़ों से पता चला है कि मध्य प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश जैसे बीजेपी शासित राज्यों में टीकाकरण अभियान की गति कई गुना ज्यादा बढ़ गई है। उन्होंने ये भी कहा कि मध्य प्रदेश में 21 जून को 17 लाख खुराक लगाई गई, जबकि 20 जून से पहले प्रतिदिन औसतन एक सौ पिचहत्तर, एक लाख पिचहत्तर हजार खुराक लोगों को लगाई गई थी। इस बीच मंत्री ने यह भी आरोप लगाया कि इस लिहाज से कुल मिलाकर 9 गुना वृद्धि होती है, जो भारत सरकार के जरिए राज्य को टीकों की आपूर्ति में असमानता को उजागर करती है। उन्होंने आगे दावा किया है कि मध्य प्रदेश को एक दिन में 17 लाख खुराक मिली है, जबकि पंजाब को 1 जून से 24 जून के बीच सिर्फ 16 लाख खुराक ही दी गई। मंत्री ने आगे बताया कि मांग और आपूर्ति के बीच का अंतर चिंता का विषय है और टीकाकरण अभियान की सफलता के लिए टीकों का समान वितरण काफी महत्वपूर्ण है। साथ ही ये भी दावा किया गया है कि हरियाणा में खुराक दिए जाने में करीब सात दशमलव एक चार गुना वृद्धि देखी गई, जबकि कर्नाटक में पांच दशमलव पांच शून्य गुना, असम में 5 और उत्तराखंड में तीन दशमलव आठ शून्य, हिमाचल प्रदेश में 3, उत्तर प्रदेश में दो दशमलव दो नौ और गुजरात में दो दशमलव पांच गुना वृद्धि देखी गई है। आगे सिद्धू ने कहा कि पंजाब को मई के महीने में सिर्फ 17 लाख खुराक ही दी गई थी। आगे उन्होंने ये भी कहा कि केंद्र के जरिए जून में 21 लाख खुराक देने का आश्वासन दिए जाने के बावजूद टीके की केवल 16 लाख खुराक ही दी गई। बता दें कि टीकों की असमान आपूर्ति को दर्शा रहा है यहाँ पर केंद्र और इसी के साथ ही पंजाब में टीकाकरण अभियान को प्रभावित किया जा रहा है। आगे आपको बता दें, पंजाब के लिए हर दिन टीके की 2 लाख खुराक की आपूर्ति की मांग की गई है।